मुख्यमंत्री आवास पर सीम अशोग गहलोत मीडिया से वीसी के जरिये रूबर हुए इस दोरान मुख्यमंत्री ने बताया कि राजोसान रैपिट टेस्ट किट से जाँच करने वाला देश का पहला राजज़ बन गया है जैपुर में रैपिट किट से 52 जाँच की गई जो सब ही नेगेटिव आई हैं सीम ने ये भी बताया कि अभी तक 10,000 किट आ चुके हैं और 50,000 किट और आ जाएंगे इसके बाद जाँच में और तेजी आएगी लेकिन इसके बावजूद PCR टेस्ट कराना जरूरी होगा सीम ने कहा कि अब तक राज़व में 42,751 टेस्ट किये जा चुके हैं और साथ ही सीम ने सोशल मीडिया की अफवाहों से भी दूर रहने की अपील की उन्होंने कहा कि किसी को भी अधिकरत जानकारी अगर लेनी है तो वो अधिकारियों से ले विडियो कॉन्फरेंसिंग में चुकेट्सा मंत्री डॉक्टर रगू शर्मा, CSDB गुपता, ACS Health रोहित कुमार सिंग, मुखे मंत्री सचिव कुल दीप रांका सहित कई अधिकारी मौजूब रहे कि अधिकरत रहे हैं, इस ट्रेस्ट प्रतंत चेंड में थोड़ा आबास लग जाता है जो इसकी नहीं होगी, इसकी नहीं साथ साथ में इसमें जब चिंप्टम्स आएंगे या जानकारी प्राप्ट होगी कि इनको खाजी दुकां भी हैं, ऐसे लोगों के ट्रेस्ट भी के जाएंगे, और बड़ी संग्या में ट्रेस्ट होगे, उससे अंदार लग जाएगा कि इसमें कौन से पेचेंट की PCR ट्रेस्ट करवाना अविश्यक है, PCR किट की भी कोई कमी नहीं है राज़तान के अंदर, और ये में आपको भी आखने दिये हैं, इनकी भी कमी नहीं रहेगी, तो बड़े रूपे राज़तान में हम लोग चाहेंगे कि अभी तवी राज़तान पुरे देश के अंदार बजड़ी सजार सासो इकामन ट्रेस्ट कर चुका है, सबसे अधिक है, लोग डाउन के साथ में सरकार चाहेंगी कि कैसे हम लोग बड़े रूप में टेस्ट कर राज़तान में करें, मज़ कर राउन गांदी जी ने कहा था, अधिक अधिक टेस्ट होने चाहिए, फुरे देश के अंदर, उस सिद्धान को राज़तान ने सबसे पहले अपनाया है, सबसे पहले रैपीड टेस्ट श्रू कर दिये हैं, अब उसी से अंदार लगेगा कि राज़तान का खड़ा ह है, कि तो सिद्धी में खड़ा है, एक बात और मैं करा जांगा, दूसरी बात की विड़ोना हम आप एक भी केस दे रहा है, एक केस बाकी था, वो भी नेगेट वा गया है.